बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वीडियो में मैं मिनिमम वेब Reinforcement को डिस्कस करूँगा। इसका बैकग्राउंड क्या है, यानी मिनिमम, वैसे तो आपने ये पढ़ा है ना कि हमने इक्वेशन डिस्कस की कि जी V U should be equal to और lesser than phi V C plus V S, ये हमने डिस्कस किया, यानी इस फाई वी एस, ठीक हो गया। अब मैं इसको ऐसे अगर, अगर ये जो फाई वी सी है खाली ये ग्रेटर हो जाए वी यू से, यानी स्टील की को बिल्कुल बीच पीछे छोड़ दें, अगर खाली फाई वी सी को देखा जाए तो वो ही बड़ा हो जाए वी यू से, तो इसका मतलब ये है कि हमें थ्योरेटिकली स्पीकिंग कोई शियर Reinforcement की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमारा खाली फाई वी सी ही बढ़ गया है वी यू से, तो लिहाजा स्टील से हमें कोई कंट्रीब्यूशन थ्योरेटिकली हमें ज़रूरत नहीं है। आ, लेकिन असल में हमें आ, फिर भी ज़रूरत पड़ेगी और, और, और हमें फिर भी स्टील वेब Reinforcement कुछ डालनी पड़ेगी। आ, उसकी क्या वजह है? उसकी वजह यह है कि फॉर एग्जांपल मैं आपको मिसाल देता हूँ कि एक केस में वी यू था आपका लेट से सेवेंटी किप और आपका फाइव वी सी बन गया लेट से एट्टी किप या चलें सेवेंटी फाइव किप। अब थ्योरेटिकली तो आपको ज़रूरत नहीं है शियर Reinforcement की, क्योंकि खाली फाइव वी सी ही, खाली कंक्रीट की कंट्रीब्यूशन फैक्टर लगाने के बाद भी आपका बड़ा है वी यू से, तो थ्योरेटिकली आपको ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आप थोड़ा सा रिकॉल करें, आप जिस बेस पे ये जो इक्वेशन आप यूज़ कर रहे हैं वी सी की कैलकुलेशन में, उसके अगर आप थोड़ा सा बैकग्राउंड रिकॉल करें जो हम पिछले लेक्चर्स में डिस्कस करते आ रहे हैं, मैं आपको उनमें से एक दिखा देता हूँ। मसलन फॉर एग्जांपल यहाँ पे हमने एक डिस्कशन की थी कि इसके अंदर जो शियर स्ट्रेंथ के जो रिज़ल्ट्स हैं, यानी शियर टेस्ट के जो रिज़ल्ट्स हैं, उनमें इतना स्कैटर है कि मसलन एक ही तरह की, जैसे हमने लॉन्गिट्यूडनल Reinforcement का आल्दो ये इफेक्ट देखा था, तो हमने देखा था कि इसमें सेम लॉन्गिट्यूडनल Reinforcement के ऊपर इतनी ज़्यादा डिफरेंट स्ट्रेंथ्स आ रही हैं। इसका मतलब ये है कि ज़्यादा वेरिएशन है हमारे पास टेस्ट रिजल्ट्स में, और स्पेशली कुछ केसेस में फिर ये नीचे भी आनी शुरू हो जाती है, सर्टन जो हमारी कोड की इक्वेशन से एस्टिमेटेड कैपेसिटी उससे नीचे भी आनी कैपेसिटी हमारे नीचे भी आनी शुरू हो जाती है। तो या अगर आप इन जगहों को देखें तो इस जगह में मतलब आल दो ये हमारी ये Reinforcement यहाँ पे इतनी ज़्यादा कम भी नहीं है, लॉन्गिट्यूडनल Reinforcement की बात हो रही है, ये without web reinforce without web जो बिहेवियर है वो मैं आपको शो कर रहा हूँ। जो विदाउट वेब जो बिहेवियर है कंक्रीट का विदाउट वेब Reinforcement, वो थोड़ा ज़्यादा अनप्रडिक्टेबल और of course much more brittle है। अनप्रडिक्टेबल इस सेंस में कि वेरिएबिलिटी उसमें बड़ी है, ये डेटा आपको काफ़ी स्कैटर्ड नज़र आ रहा है। इससे आपको ये समझ आती है कि आप दो एक जैसे बीम बना दें तो हो सकता है एक की स्ट्रेंथ शीयर स्ट्रेंथ कम आ जाए, एक की थोड़ी ज़्यादा आ जाए। आल तो आपने अपनी तरफ से उनको एक जैसा बनाने की कोशिश की थी। सो, इस वजह से, इस वेरिएबिलिटी की वजह से, जो यानी इस इक्वेशन से जो हम कैलकुलेट कर भी लेते हैं, लेकिन फिर भी हमारी जो आ, जो जो कह लें कि लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस है वो इतना बड़ा ज़्यादा नहीं होता। इस वजह से हमें बहुत ज़्यादा फाइव we सी को खाली अगर फाइव we सी बड़ा है तो फिर इस बेस पे, यानी अगर जैसे ये सिचुएशन थी तो फिर इस बेस पे हम ये नहीं करेंगे, क्योंकि ये जो 75 किप आपने कैलकुलेट कर दिया five V C V C calculate करके फाइव से मल्टीप्लाई करके, तो ये जो 75 किप का आंसर है, हो सकता है कि बीम असल में जब आप उसको बनाएं तो उसकी जो असल में कैपेसिटी हो, हो सकता है कि वो 65 किप या 60 किप के ऊपर जाके फेल हो जाए और आप जो कैलकुलेट कर रहे थे कैपेसिटी वो उससे कम हो, वो कैपेसिटी कम निकले, असल कैपेसिटी जब वो कम निकले और आपकी कैलकुलेशन ज़्यादा बताए। तो खाली इस बेस पे हम ये ये कंडीशन के अगर आपका फाइव we you जो है वो लेस हो गया फाइव we सी, तो फिर आप कहें कि मैं शीयर Reinforcement नहीं डालता, इसको कोड एक्सेप्ट इसलिए नहीं करता क्योंकि ये sufficient margin of against safety नहीं देता जो आ, होनी चाहिए, जो रेशनली होनी चाहिए। इसके लिए रिक्वायरमेंट ये रखी गई है कि आपने ये देखना है कि खाली कंक्रीट जितने आपको कंट्रीब्यूशन देना है उसको अगर आप कंपेयर करते हैं विद इफेक्टेड अप्लाइड शीयर, तो अगर अप्लाई इफेक्टेड जो अप्लाइड शीयर है वो इस रेंज, अगर वो इस रेंज में आ, आ, ये ये जो मैं पहले मैं थोड़ा सा क्लियर कर देता हूँ, अगर आपका we you greater हो जाए फाइव we सी से, फिर तो डेफिनेटली आपको फाइव वी एस यानी स्टील की कंट्रीब्यूशन चाहिए, फिर तो Web Reinforcement चाहिए ही चाहिए, तो इसमें तो कोई दूसरी बात ही नहीं है। लेकिन अगर आपका फाइव, अगर आपका जो we you है वो ग्रेटर हो जाए हाफ फाइव we सी से, और ऑफ कोर्स वो मैं थोड़ा सा वापस जा रहा हूँ, अगर we you greater हो जाए फाइव we से, थोड़ा सा नोट कर लेता हूँ यहाँ पे, तो शीयर Reinforcement या मैं इसको Web Reinforcement कह देता हूँ, Web Reinforcement is required in all cases, all cases, ठीक है, जो मर्जी केस हो जाए ये आपको, अब तो थ्योरी थ्योरी भी यही कह रही कि ज़रूरत है। लेकिन दूसरी जो सिचुएशन है वो ये है कि अगर we you lesser हो five, sorry sorry V U अगर ग्रेटर हो जाए हाफ फाइव we सी से, ठीक है, अगर we you greater हो जाए इस क्वांटिटी से, यानी फाइव we सी के फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा हो जाए, तो फिर आपको you have to provide minimum web reinforcement ठीक हो गया। उस, इसकी वजह क्या है कि जो पहले डिस्कस कर दिया कि स्कैटर बहुत है रिजल्ट्स में, और दूसरा ये है कि अगर खुदा न खास्ता आपने री नहीं डाली वेब की और सम how overloading की वजह से वहाँ पे वो फेलियर होता है शेयर की वजह से और कोई आपने वेब री नहीं डाली हुई तो ये जो फेलियर होगा ये बड़ा ब्रिटल फेलियर होगा, कोई वार्निंग इसमें आपको नहीं मिलेगी। सो इस वजह से दो रीजंस हो गई। ब्रिटल फेलियर shear failure के ब्रिटल यानी विदाउट वेब री जो शेयर का फेलियर है वेरी ब्रिटल है, उस एक वजह। दूसरी वजह यह है कि जो कैपेसिटी हम कैलकुलेट कर रहे हैं फाइव ई सी वो वो कोई बहुत ज़्यादा एक्यूरेटली बहुत ज़्यादा हाई लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस के साथ नहीं हम कैलकुलेट कर रहे, वो उसमें अनसर्टेनिटी थोड़ी सी ज़्यादा इन्वॉल्व है। इस वजह से, इन दो वजहों की वजह से हमें मिनिमम वेब री प्रोवाइड करनी पड़ती है किस किस केस में, इस केस में। ठीक है? जनरल बात यह है, इसमें कुछ एक्सेप्शंस हैं। इस इस रूल में जो मैंने ये लिखा है कि we you greater हो जाए 50 परसेंट ऑफ फाइव ई से तो फिर आपको मिनिमम वेब री प्रोवाइड करनी पड़ती है। इसमें कुछ एक्सेप्शंस हैं, मैं अभी सिर्फ ये लिख रहा हूँ कि इसके सम एक्सेप्शंस ठीक है? मैं एक्सेप्शंस को एंड में डिस्कस करता हूँ ताकि आप फ्लो को समझ सकें, ठीक है? एक्सेप्शंस की तरफ मैं बाद में आऊँगा। अब मैं डिस्कस करता हूँ कि वो मिनिमम वेब री है कितनी कितनी वेब मिनिमम री अगर हमें मिनिमम वेब री डालनी हो तो कितनी डालेंगे? सो वो है A V minimum equal to zero point seven five या मैं ऐसे लिख लेता हूँ equal to larger of point seven five under root of F C prime B W D और दूसरा है fifty P S I B W अच्छा सॉरी मैंने बी डब्ल्यू डी लिखा, ये बी डब्ल्यू एस है। S is the spacing of longitudinal spacing of the stirrups web reinforcement B B W into S over अच्छा सॉरी ऊपर वाली इक्वेशन में भी एक चीज़ रह गई है let me correct that यहाँ पे एफ वाई टी भी है, ठीक है, इस एक्सप्रेशन के अंदर। और सेकंड है कि जी fifty P S I B W S over F Y T. In equation में जो डिफरेंस है वो बस ये डिफरेंस है, यहाँ पे लिखा हुआ है point seven five under root of F C prime और यहाँ लिखा है फिफ्टी पी एस आई। अगर आपको ए एस मिनिमम की इक्वेशन याद हो तो वहाँ भी कुछ इस तरह की एक जगह आपको याद है टू हंड्रेड लिखा हुआ था और एक जगह पे कुछ और वैल्यू लिखी हुई थी seven point five under root F C prime ऐसे कुछ लिखा हुआ था। बहरहाल वो डिफरेंट टॉपिक है, मैं ए वी मिनिमम की बात कर रहा हूँ। तो लार्जर ऑफ these two आपने प्रोवाइड करना है, यानी आपका जो ए वी है, प्रोवाइडेड जो ए वी है that should be greater than A V minimum और ए वी मिनिमम आपने इस तरह से कैलकुलेट करना है। Uh, थोड़ा सा मैं इस पर भी बात कर लेता हूँ कि इन दो रिलेशंस को, यानी uh, ये अलग अलग रिलेशंस क्यों हैं और इनकी क्यों ज़रूरत पड़ रही है। अगर आप uh, ये देखें कि इनमें से कब कौन सा गवर्न करेगा, मतलब अगर एफ सी प्राइम की वैल्यू अगर हम इक्वेट अगर हम कर सकें, अगर मसलन मैं इक्वेट कर दूँ, ये थोड़ा सा आप समझ लें कि मैं रफ सा वर्किंग रफ वर्किंग कर रहा हूँ एडिशनल, अगर मैं इक्वेट कर दूँ इनको तो मैं देख सकता हूँ कि किस एफ सी प्राइम के ऊपर ये आंसर एग्जैक्टली फिफ्टी बनेगा। कब ये इक्वल टू फिफ्टी बनेगा? When you put F C prime equal to, या इस इक्वेशन को अगर आप सॉल्व करें तो इससे आपके पास आंसर बनेगा triple four zero P S I. तो अगर एफ सी प्राइम एग्जैक्टली इतना है, अगर एफ सी प्राइम एग्जैक्टली इतना है तो फिर ये दोनों आंसर इक्वल हो जाते हैं। इससे बड़ी वैल्यू होगी तो फिर ये ऊपर वाला एक्सप्रेशन गवर्न करेगा, ठीक है। So this governs for F C prime greater than forty four hundred P S I. इन इसका मतलब है कि अगर लेट से four thousand P S I होगा तो फिर ये नीचे वाली जो वैल्यू है ये बड़ी रहेगी, ठीक है। यानी ये जो वैल्यू है this would govern when F C prime is less than forty four hundred P S I, ये गवर्न करेगा नीचे वाला, ठीक है। अब मैं उन एक्सेप्शंस को डिस्कस करूंगा कि जिनमें हमने ऊपर कहा कि अगर वी यू बढ़ जाए हाफ फाइव we सी से तो हमें मिनिमम वेब Reinforcement डालनी ही डालनी पड़ती है विद सम एक्सेप्शंस। कुछ एक्सेप्शंस हैं जिनमें ये रूल अप्लाई नहीं होता, जिनके अंदर आ, ये तो हमने पहले डिस्कस कर चुके हैं ना कि अगर V U five V C से बढ़ जाए तो in all cases we need web reinforcement, ये जो हमने डिस्कस किया था। लेकिन ये हमने डिस्कस किया था कि generally speaking you need minimum web reinforcement When V U is greater than half phi V C लेकिन इससे एक्सेप्शंस क्या हैं, वो एक्सेप्शंस ये हैं। ये जो मैं आपको नीचे ए सी आई का टेबल दिखा रहा हूँ, यहाँ पे वो एक्सेप्शंस डिस्कस हुई हैं। Uh, क्या uh, ये इन एक्सेप्शंस के सिचुएशन में क्या हम अप्लाई करेंगे? अगर इन एक्सेप्शंस के अंदर ये जो हम चार केसेस डिस्कस करने जा रहे हैं, इनमें वी यू का खाली हाफ फाइव we सी से बढ़ जाने पे हम कहेंगे कि we minimum Reinforcement, इसके ऊपर नहीं हम कहेंगे। ऊपर तो हमने कहा ना कि अगर V U fifty percent of phi V C से भी बढ़ गया तो हम मिनिमम Reinforcement डालेंगे। इस, इसमें रिलैक्स कर देते हैं। इनमें हम कहते हैं कि वी यू अगर ग्रेटर हो जाए fifty percent of phi V C से तो कोई बात नहीं है, मिनिमम वेब Reinforcement की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर वो ऑफ कोर्स फाइव we सी से बढ़ जाए तो फिर तो हर सूरत में ऊपर हमने डिस्कस किया था कि फिर तो हमें जाहिर है कि हर इक्वेशन बता रही है कि अगर वी यू की वैल्यू, ये वैल्यू फाइव we सी से बढ़ जाए फिर तो हर सूरत हमें शेयर Reinforcement की तरफ जाना है, तो फिर तो हमें मिनिमम डालना ही डालना है ना, डालनी ही डालनी है Reinforcement. लेकिन इन केसेस में यानी हमने जो रिलैक्सेशन दी है कि इनके अंदर हमने कहा है कि अगर वी यू बड़ा हो जाए five fifty percent of phi V C से, ये जो आपको फर्स्ट पार्ट इसका नज़र आ रहा है, तो इस केस में हमें ए वी मिनिमम की ज़रूरत नहीं है। वो उनकी रीजंस हैं, हर की अपनी अपनी रीजंस हैं। अगर आपको ये रीज़न समझ आ गई है कि ऊपर जो हमने मिनिमम Reinforcement के ऊपर जो हमने इसकी रीजंस डिस्कस कर दी हैं कि हमें मिनिमम Reinforcement इस सूरत में डालनी पड़ती है, आम जो हमने डिस्कशन की है, एक्सेप्शन नहीं, जनरल जो बात है, उसमें हमने कहा था कि दो रीजंस हैं। एक रीज़न हमने कहा था कि फेलियर बड़ा ब्रिटल होता है, तो जिस केस में फेलियर ब्रिटल ना हो, यानी विदाउट वेब Reinforcement जिनका फेलियर, फेलियर ब्रिटल है तो ज़ाहिर है हमें मिनिमम वेब Reinforcement की ज़रूरत है। और दूसरा हमने कहा कि जहाँ कैपेसिटी के ऊपर ज़्यादा अनसर्टेनिटी हो, ज़्यादा स्कैटर हो रिजल्ट में, तो उस केस में यानी हमें ये ख़दशा हो कि हम जो कैलकुलेटेड कैपेसिटी हमारी वो हम कहीं ओवर एस्टिमेट ना कर दें, असल कैपेसिटी कम ना हो जाए और हमारी कैलकुलेशन वाली कैपेसिटी बड़ी ना हो जाए, तो इस इन दो रीजंस की वजह से हमने कहा मिनिमम वेब Reinforcement चाहिए। तो जहाँ ये रीजंस नहीं होंगी वहाँ पे हमने वेवर दे दिए। मसलन एक जगह शैलो डेप्थ, ये शैलो डेप्थ की वजह से क्यों हमें ये जो फर्स्ट आपको नज़र आ रहा है इस केस में शैलो डेप्थ, शैलो डेप्थ को अगर आप देखें तो हमने एक डिस्कशन की थी, मैं आपको लेके चलता हूँ वहाँ पे। फैक्टर्स जब हमने डिस्कस किए थे तो हमने कहा था कि साइज़ इफ़ेक्ट हमने एक डिस्कस किए, तो हमने कहा था कि जैसे जैसे साइज़ बड़ा होता जाता है तो उस हिसाब से जो V over B W D into under root F C prime की जो वैल्यू है, यानी जिस जो shear stress जिस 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 स्ट्रेस पे, जिस शियर स्ट्रेस पे फेलियर होता है, वो शियर स्ट्रेस रिड्यूस होना शुरू हो जाता है। यानी V divided by B W D under root of F C prime जो वैल्यू है वो रिड्यूस होना जाती है। ये फैक्टर रिड्यूस होता हुआ आपको नज़र आ रहा है जैसे जैसे साइज़ बढ़ रहा है। तो अगर साइज़ छोटा हो, यानी दस इंच से भी छोटा हो किसी भी बीम का, तो इसका मतलब है कि वो वहाँ पे अच्छा हमारी इक्वेशन जो हम आपको नज़र आ रही है जिसमें ये टू वाली लाइन नज़र है, ये ए सी आई की इक्वेशन वाली लाइन है। यानी इसका मतलब है कि ए सी आई की जो इक्वेशन है वो इससे ऊपर वाले जो साइजेस हैं उनके लिए तो कंजर्वेटिव है, उनके लिए तो सेफर साइड पे, लेकिन उससे नीचे वाली साइड के ऊपर वो कंजर्वेटिव नहीं है, बल्कि वो कैपेसिटी हम ओवर एस्टिमेट कर देते हैं इन साइजेस के लिए इस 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 डेटा की बेस पे। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो छोटे साइजेस हैं उनमें हमें डरने की ज़रूरत नहीं है, उनमें हमें आ, हमारा लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस हाई है। अगर हम अपनी इस इक्वेशन से, ये जो यहाँ पे टू वाली लाइन आपको नज़र आ रही है, अगर हम इस इक्वेशन से अपनी कैपेसिटी कैलकुलेट कर देते हैं तो पहली जो एक्सेप्शन है उसका ताल्लुक ये है कि उसका साइज़ छोटा है। छोटे साइज़ के केस में हमारा जो लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस है अपने फार्मूले पे वो ज़्यादा है। इस वजह से हमें हम कहते हैं कि अगर 50 परसेंट फाइव ई से बढ़ जाए तो कोई बात नहीं, बस फाइव ई सी से बढ़ना नहीं चाहिए वी यू, तो उस वक्त तक हमें ए वी मिनिमम की ज़रूरत नहीं है। सो ये तो थी शैलो डेप्थ की। दूसरी बात है integral with slab. Integral with slab, shallow depth हो तो फिर चाहे इंटीग्रल विद स्लैब हो ना हो, अकेला बीम हो, इंटीग्रल विद स्लैब हो, यानी आइसोलेटेड हो या इंटीग्रल हो, कोई भी बीम हो, शैलो इतना अगर शैलो है कि 10 इंच से भी कम डेप्थ है, जो कि बहुत कम होता है, लेकिन बहरहाल अगर हो तो फिर उस केस में ये जो रिक्वायरमेंट है वो थोड़ी रिलैक्स हो जाएगी ए वी मिनिमम वाली। या ठीक हो गया। इंटीग्रल विद स्लैब में ये है कि एच फिर इन दो में से 24 इंच से कम होना चाहिए और इस वैल्यू ऊपर वाले से वैल्यू से भी स्मॉलर होना चाहिए। अगेन इसका ताल्लुक क्या है, आ, उसके साथ है, साइज इफेक्ट के साथ है। साइज इफेक्ट में अगेन हमने थर्ड जो केस है वो है fibre steel fibre reinforced concrete के लिए। आ, हमने डिस्कस I don't know कि किया था या नहीं किया था, लेकिन स्टील फाइबर रिइंफोर्स कंक्रीट अगर डाल दी जाए, यानी अगर प्लेन कंक्रीट के बजाय स्टील फाइबर रिइंफोर्स कंक्रीट आप बना दें, उससे बीम आपने बनाई हुई है, तो हमने डिस्कस किया था कि उसका जो फेलियर है वो इतना ब्रिटल नहीं होता, इस तरह से ब्रिटल नहीं होता जिस तरह से एक प्लेन कंक्रीट का फेलियर होता है, तो उससे डक्टिलिटी काफ़ी इंप्रूव हो जाती है और उससे जो रेजिस्टेंस है शीयर की वो भी अच्छी खासी मिलना शुरू हो जाती है। एक जगह पे कोट हुआ है कि 3.5 under root F C prime B W D तक चली जाती है। यानी एक तो हमने डिस्कस की थी ना कि ये नॉर्मल कंक्रीट में तो हम इस तरह से कैलकुलेट करते हैं ना, Under root F C prime B W D अगर हम एफ आर सी यूज़ कर दें तो ये जो टू वाला फैक्टर है ये बढ़ के 3.5 तक चला जाता है तो इस वजह से यानी कैपेसिटी ऑलमोस्ट डबल हो जाती है तो इस वजह से ये कंडीशन वेव ऑफ की गई है। और दूसरा ये कि वो डक्टिलिटी इंप्रूव हो जाती है, यानी जो फेलियर है वो उस तरह से सडन नहीं रहता। इस वजह से अगर फाइबर रिइंफोर्स कंक्रीट से बीम बनाई जाए तो और एच अगेन 2.4 इंच से कम हो, और ये जो आपको नज़र आ रहा है ये बेसिकली इसका दूसरे अल्फाज में ये मतलब है कि अगर हमने वी सी को कैलकुलेट किया है टू लैम्डा लेट से नॉर्मल वेट, यहाँ जो कि नॉर्मल वेट कंक्रीट की बात हो रही है तो लाइट वेट के तो चक्कर है ही नहीं ना, स्टील फाइबर रिइंफोर्स कंक्रीट हो नॉर्मल वेट कंक्रीट हो, तो नॉर्मल वेट कंक्रीट के केस में जो कि लैम्डा वन हो जाता है तो इसलिए इस फैक्टर की ज़रूरत नहीं रहेगी, यानी वो डिसअपियर हो जाएगा। तो इस वजह से इसका मतलब है कि ये जो वैल्यू यानी ये जो आपको नज़र आ रहा है यहाँ पे फाइव के बाद ये बेसिकली वी सी है जो इस इक्वेशन से कैलकुलेट की गई है, ठीक है कि इस इक्वेशन से। सो, इसका दूसरे अल्फाज में यही बन मतलब अगर हम आल दो वी सी की कुछ डिटेल्ड इक्वेशंस भी हैं जिसके अंदर रो डब्ल्यू और we you और एम एम यू और डी वाले फैक्टर्स आते हैं, ये यानी लॉन्गिट्यूडनल Reinforcement, लेकिन सिंप्लीफाइड इक्वेशन के बेस पे अगर हम देखें तो इसका मतलब यही बनता है कि we you अगर equal to or lesser than this value हो और 24 इंच से कम हो और आपने स्टील फाइबर रिइंफोर्स कंक्रीट से बनाई हो, फर्दर लिमिटेशन ये कि एफ सी प्राइम भी सिक्स थाउजेंड पी एस I से कम हो। और दूसरी लास्ट जो बात यह है वो ये है कि जो फाइबर कंटेंट आप डालें वो आ, मैं ऐसा ही सिस्टम में ये आपको बता रहा हूँ सिक्सटी के जी पर मीटर क्यूब से आपने मिनिमम आपने डालना है। और प्लस कुछ और प्रोविजंस हैं जो ये जो चैप्टर नंबर 26 है इसके अंदर स्टील फाइबर रिइंफोर्स कंक्रीट से रिलेटेड कुछ एडिशनल प्रोविजंस हैं वो आपने पूरी करनी होती है। मसलन मिनिमम जो उसका रेजिडुअल फ्लेक्सुरल स्ट्रेंथ है आ, वो कितना होना चाहिए, वो सारी चीज़ें स्पेसिफाइड वो फिर अकॉर्डिंग टू स्पेसिफिकेशंस होनी चाहिए जो कि चैप्टर 26 के अंदर गिवन है। बहरहाल स्टील फाइबर रिइंफोर्स कंक्रीट के लिए भी ये रिलैक्सेशन है प्रोवाइडेड कि ये कंडीशंस मीट हों। लास्ट जो है वो वन वे जॉइस्ट सिस्टम है। One way joist joist system कुछ इस तरह का होता है, मैं अगर थोड़ा सा आपको समझा सकूं। जैसे ये मैंने पिक्चर गूगल से लेके आपको दिखाया है कि ये ये अब जैसे जॉइस्ट सिस्टम में अगर क्रॉस सेक्शन में मैं इसको देखूं तो कुछ इस तरह से आपको नज़र आएगा। आ, यानी ऊपर से तो चलो इससे स्ट्रेट हो जाएगा और उसके बाद से फिर इस तरह से ये आपको नज़र आएगा, ठीक है। इस तरह से फर्दर ये कंस्ट्रक्शन चलती जाएगी यूँ करके, मतलब बेसिकली ये जो जगह होती है यहाँ पे आप स्लैब में आपको पता है सम स्पेसिंग पे बारें हम डालते हैं। यहाँ पे आपने लेट से बारें डाल दी हैं, मतलब लेट से जैसे जो भी आपकी Reinforcement बन रही है, मैं अभी जस्ट टिपिकली ड्रॉ कर रहा हूँ इसको, जहाँ जहाँ आपको बार डालनी है उसके अराउंड कंक्रीट आप डाल दें और इस तरह से आप नीचे और कंटिन्यू करते जाएँ तो ये इस तरह से जहाँ जहाँ आपको बार प्लेस करनी है उधर ही कंक्रीट रखें, बाकी जगहों पे कंक्रीट ना डालें क्योंकि वो टेंशन जोन में होगी और टेंशन जोन में कंक्रीट वैसे भी नेगलेक्ट होनी होती है कैलकुलेशन में, और ऊपर जो कंप्रेशन जोन है वहाँ पे आप रखें कंक्रीट ताकि वो कंप्रेशन में यूटिलाइज हो। बहरहाल वन वे जॉइस्ट स्लैब कुछ इस तरह वन वे जॉइस्ट स्लैब की बहरहाल बात हो रही है, टू वे अगर हो तो उसकी तो टू वे शेयर का फेलियर ज़्यादा डोमिनेंट होगा। बहरहाल वो वन वे की बात हो रही है, तो उसके अंदर भी प्रोविज़न दी गई है। उसकी वजह ये बताई जाती है कि इसमें जो लोड है वो बेहतर रीडिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। मुझे बहुत ज़्यादा डिटेल ऑनेस्टली इसकी नहीं पता कि ये कैसे बिहेव करता है, but this is how this what the provision is. इसी के अंदर ही मैं डिस्कस कर लेता हूँ strength reduction factor, sorry strength reduction factor for phi, strength reduction factor phi for shear. तो ये शायद पहले भी हमने कहीं डिस्कस किया हो। Phi for shear is taken for shear and torsion both, ठीक है जी, चाहे shear हो या टॉर्शन हो दोनों की वजह से जो फाई है that is taken equal to zero point seven, zero point seven five. थोड़ी सी छोटी वैल्यू इसलिए रखी गई है कि फ्लेक्जर के मुकाबले में शीयर का फेलियर ज़्यादा ज़्यादा ब्रिटल होता है और जो हमारे एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट्स हैं उनमें ज़्यादा ज़्यादा वेरिएशंस हैं, उस वजह से कम वैल्यू रखी गई है फाई के ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव।